नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking News अपडेट्स के रूप में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। इंडो पाक बॉर्डर की सड़कें सीसीटीवी से लैस होंगी, मुख्य सचिव ने कहा। तस्करी की सूचना सभी एजेंसियों तक पहुंचे, ड्रोन से नजर रखेंगे। जी हां दोस्तों, भारत पाकिस्तान सीमा से सटी सड़कें अब सीसीटीवी कैमरों से लैस होंगी। स्टैंडिंग कमेटी की बैठक में बुधवार को मुख्य सचिव सुधांश पंत ने बॉर्डर जिलों के कलेक्टरों को इस मामले में निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि सीमा सड़कों और भारतमाला टू परियोजना सड़क पर सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएं। मुख्य सचिव ने कहा कि भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा क्षेत्र में घुसपैठ और नशीले पदार्थों की तस्करी की सूचना सभी एजेंसियों को दी जाएगी ताकि कार्यवाही की जा सके। उन्होंने सीमावर्ती जिलों में ड्रोन के माध्यम से तस्करी को रोकने के लिए एंटी ड्रोन सिस्टम, डेटा विश्लेषण के लिए एआई उपकरण और महत्वपूर्ण स्थानों पर सीसीटीवी कैमरों की स्थापना के भी निर्देश दिए हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। अखिलेश यादव ने विधायकी से दिया इस्तीफा। अयोध्या सांसद अवधेश प्रसाद ने भी छोड़ी विधायकी, करहल से तेज प्रताप को लड़ा सकते हैं। जी हां दोस्तों, सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने यूपी की करहल विधानसभा सीट और नेता प्रतिपक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया है। एक दिन पहले उन्होंने इसका ऐलान किया था। दोस्तों, अखिलेश के साथ अयोध्या सांसद अवधेश प्रसाद ने भी विधायकी से इस्तीफा दे दिया है। अवधेश प्रसाद ने कहा कि हमने और राष्ट्रीय अध्यक्ष ने विधानसभा अध्यक्ष को इस्तीफा भेज दिया है। जैसे हम विधानसभा में साथ बैठते थे वैसे ही लोकसभा में बैठेंगे। अंबेडकर नगर से समाजवादी पार्टी के नवनिर्वाचित लोकसभा सांसद लालजी वर्मा ने भी इस्तीफा दे दिया। हालांकि अभी विधानसभा अध्यक्ष ने इस्तीफा स्वीकार नहीं किया है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। गेहूं का भंडार 16 साल में सबसे कम, असर आटा महंगा होगा, ज्यादा दाम पर भी सरकारी खरीद 29 प्रतिशत कम। जी हां दोस्तों, गेहूं एक साल में 8 प्रतिशत महंगा हुआ है। पिछले 15 दिन में ही कीमतें 7 प्रतिशत बढ़ चुकी है, जो अगले 15 दिन में 7 प्रतिशत और बढ़ सकती हैं। दरअसल दोस्तों, गेहूं के सरकारी भंडारों में हर वक्त तीन महीने का स्टॉक यानी कि 138 लाख टन होना चाहिए, मगर इस बार खरीद सत्र शुरू होने से पहले यह सिर्फ 75 लाख टन था। इससे पहले 2007-8 में अट्ठावन लाख टन रहा था, यानी कि अभी यह 16 साल के न्यूनतम स्तर पर है। 2023 में यह चौरासी लाख टन, 2022 में 180 लाख टन और 2021 में 280 लाख टन स्टॉक था। रूस यूक्रेन युद्ध के बाद से दुनिया में गेहूं का सरकारी स्टॉक घटता जा रहा है। हालांकि सरकार अभी तक कुल दो सौ चौंसठ लाख टन गेहूं खरीद चुकी है, लेकिन सरकारी लक्ष्य तीन सौ बहत्तर लाख टन का है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। चंद्रबाबू नायडू चौथी बार आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। पवन कल्याण डिप्टी सीएम, टीडीपी से 20, जनसेना से 3 और भाजपा से एक मंत्री ने शपथ ली। जी हां दोस्तों, आंध्र प्रदेश में भी एनडीए की सरकार बन गई है। Telugu Desam party TDP supremo Chandrababu Naidu ने बुधवार को राज्य के चौबीसवें मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। चंद्रबाबू ने राज्य की चौथी बार कमान संभाली। इसके साथ ही उन्होंने आंध्रा में सबसे ज्यादा बार मुख्यमंत्री बनने का रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया। नायडू के अलावा जनसेना प्रमुख और एक्टर पवन कल्याण ने डिप्टी सीएम पद की शपथ ली। उन्होंने शपथ लेने के बाद नायडू के पैर छुए। तीसरे नंबर पर नायडू के बेटे नारा लोकेश ने शपथ ली। नई सरकार में सीएम और डिप्टी सीएम समेत 25 सदस्य होंगे।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। किराएदार का वेरिफिकेशन कराने थाने नहीं जाना पड़ेगा, मकान दुकान मालिक ऑनलाइन भर सकेंगे डिटेल्स। कमिश्नर ने लॉन्च की सिटीजन ऐप। जी हां दोस्तों, जयपुर पुलिस कमिश्नर ने जयपुर सिटी के मकान और दुकान मालिकों के लिए नजर सिटीजन ऐप लॉन्च की है। यूजर्स इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकेंगे। डाउनलोड करने के बाद इसमें अपने परिवार के साथ किराएदारों, पीजी में रहने वाले लोगों, अपने ड्राइवर और नौकरों की भी डिटेल डाल सकेंगे। उन्हें अब वेरिफिकेशन कराने के लिए थाने नहीं जाना पड़ेगा। इसके बाद पुलिस के पास एक बड़ा डेटा आ जाएगा। इससे कोई बड़ा क्राइम होने पर पुलिस जल्द ही आरोपी तक पहुंच सकेगी। इस ऐप के माध्यम से पुलिस के पास डोमेस्टिक हेल्पर से लेकर किराएदारों की पूरी जानकारी रहेगी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। ओडिशा में भाजपा की पहली सरकार, पंद्रहवें सीएम बने मोहन मांझी, केवी सिंहदेव प्रभाती परिदा डिप्टी सीएम बने, तेरह मंत्रियों ने भी शपथ ली। जी हां दोस्तों, ओडिशा में भी पहली बार भाजपा की सरकार बन गई है। बावन साल के मोहन चरण मांझी ने बुधवार को राज्य के पंद्रहवें मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। उनके साथ दो डिप्टी सीएम कनक वर्धन सिंहदेव और प्रभाती परिदा ने भी शपथ ली। मांझी मंत्रिमंडल में तेरह मंत्रियों ने भी शपथ ली। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। उत्तराकाशी गंगोत्री हाईवे पर बस 60 फीट नीचे गिरी, रेलिंग तोड़ते हुए खाई में पेड़ से लटकी बस, तीन महिला श्रद्धालुओं की मौत, 26 घायल। जी हां दोस्तों, उत्तराकाशी में गंगोत्री हाईवे पर मंगलवार देर रात रेलिंग तोड़ते हुए बस 60 फीट नीचे खा, गहरी खाई में गिर गई। खाई में बस पेड़ से लटक गई। हादसे में तीन महिला श्रद्धालुओं की मौत हो गई, जबकि 26 लोग घायल हो गए। बस में उनतीस श्रद्धालु सवार थे। दोस्तों, मृतक महिलाएं हल्द्वानी, उधम सिंह नगर और नैनीताल की रहने वाली थी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। ब्रांडेड कंपनी के नाम पर लेबल लगाकर बेच रहे थे नकली शराब, तीन हुए गिरफ्तार। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के रामपुर से अवैध शराब का हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां बदमाशों ने पहले केमिकल और यूरिया मिलाकर अवैध शराब तैयार की, फिर उस पर बड़े ब्रांड का लेबल लगाकर तस्करी कर रहे थे। जैसे ही पुलिस को इसकी भनक लगी तो गैंग का भांडाफोड़ करते हुए तीन बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया गया। मौके से पुलिस ने भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब की नामी कंपनी की नकली शराब बोतलें, खाली बोतलें, ढक्कन, रेपर और एक कार बरामद की है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। जम्मू कश्मीर में 60 घंटे में तीन आतंकवादी हमले, टोंडा में आर्मी चेक पोस्ट पर फायरिंग, पांच जवान घायल, कठुआ में हवलदार शहीद, दो आतंकी हुए ढेर। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर के रियासी, कठुआ और टोडा में पिछले 60 घंटे में एक के बाद एक लगातार तीन आतंकी घटनाएं हुई। इनमें नौ श्रद्धालुओं की जान चली गई, एक जवान शहीद हुआ और दो आतंकी मारे गए। तीनों घटनाओं में पांच जवानों समेत कुल अड़तालीस लोग घायल हुए हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। दिल्ली जल संकट, सुप्रीम कोर्ट की आम आदमी पार्टी सरकार को फटकार, कहा टैंकर माफियाओं को लेकर अगर एक्शन नहीं लिया है तो हम पुलिस से कहेंगे। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में बुधवार को दिल्ली जल संकट को लेकर सुनवाई हुई। कोर्ट ने दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार को पानी की बर्बादी और टैंकर माफियाओं को न रोकने को लेकर फटकार लगाई। कोर्ट ने दिल्ली सरकार से कहा कि जल संकट गहराते जा रहा है, आपने अब तक टैंकर माफिया को लेकर क्या एक्शन लिया है? अगर आप एक्शन नहीं ले सकते तो हम दिल्ली पुलिस से कहेंगे कि वो कार्यवाही करे। जस्टिस पी के मिश्रा और पी बी वराले की बेंच ने दिल्ली सरकार से पूछा कि पानी की बर्बादी रोकने के लिए आपने क्या कदम उठाए हैं, इसका जवाब आज या कल में दीजिए। मामले की सुनवाई 13 जून को होगी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर।
हरियाणा में कांग्रेस से नहीं होगा गठबंधन, आम आदमी पार्टी अकेले लड़ेगी विधानसभा चुनाव। जी हां दोस्तों, आम आदमी पार्टी ने आगामी हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ गठबंधन की संभावना से इनकार कर दिया है। आम आदमी पार्टी की हरियाणा यूनिट के उपाध्यक्ष अनुराग ढांडा ने कहा कि राज्य में हमारा कांग्रेस के साथ गठबंधन सिर्फ लोकसभा चुनाव के लिए था। उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव में हरियाणा की सभी नब्बे सीटों पर चुनाव लड़ेगी। दोस्तों आपको बता दें, दिल्ली में भी आम आदमी पार्टी बिना गठबंधन के अकेले विधानसभा चुनाव लड़ेगी। आम आदमी पार्टी ने छह जून गुरुवार को इसकी पुष्टि की है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। आतंकवादी हमले में मारे गए परिवारों को 50-50 लाख रुपए मुआवजा, संविदा पर नौकरी भी देगी सरकार, जयपुर में आंदोलन के बाद बनी सहमति। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर में हुई आतंकी घटना में मारे गए चार लोगों के शव पहुंचते ही मुरलीपुरा, जयपुर और चौमू थाने के बाहर हजारों लोगों ने प्रदर्शन किया। चौमू और जयपुर में चल रहा धरना मुआवजा और संविदा पर नौकरी के लिखित आश्वासन के बाद खत्म हुआ। मृतक आश्रितों को पचास लाख रुपए मुआवजा और संविदा पर नौकरी, डेयरी बूथ देने पर सहमति बनी। इससे पहले प्रदर्शनकारियों ने बाजारों को बंद करा दिया था। रास्ता जाम कर बस में तोड़फोड़ की, की तोड़फोड़ भी की गई। पुलिस ने जाम हटाने के लिए हल्का बल प्रयोग किया। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। राहुल गांधी बोले, वायनाड छोड़ूं या रायबरेली, धर्म संकट है। मोदी की तरह भगवान से गाइडेंस नहीं मिला, मेरे लिए जनता ही भगवान। जी हां दोस्तों, कांग्रेस नेता राहुल गांधी बुधवार 12 जून को केरल के दौरे पर हैं। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद राहुल गांधी का यह पहला केरल दौरा है। मलप्पुरम में जनसभा के दौरान राहुल गांधी ने कहा कि वायनाड सीट छोड़ूं या फिर रायबरेली, यह मेरे लिए धर्म संकट है। मोदी की तरह मुझे भगवान से गाइडेंस नहीं मिल रहा है, मैं साधारण मनुष्य हूँ। वायनाड या रायबरेली का फैसला मुझे खुद ही करना होगा। मेरे लिए देश की गरीब जनता ही मेरी भगवान है। मैं जनता से बात करूंगा और फैसला लूंगा। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। महाराष्ट्र में बारिश से भूस्खलन, दो की मौत, बारह राज्यों में तेज बारिश का अलर्ट, मानसून गुजरात पहुंचा, यूपी बिहार में सीवर हीट अटैक की चेतावनी। जी हां दोस्तों, मौसम विभाग ने देश के बारह राज्यों के लिए आज तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है। इनमें पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, केरल, कर्नाटक और तेलंगाना शामिल है। दोस्तों मानसून के कारण गोवा, महाराष्ट्र में बीते चौबीस घंटे में तेज बारिश हुई। महाराष्ट्र के ठाणे जिले में कल्याण अहमदनगर राजमार्ग के मालशेज घाट पर भारी बारिश के कारण भूस्खलन हुआ। इससे पहाड़ी से एक बड़ा पत्थर ऑटो रिक्शा पर गिर गया। हादसे में चाचा भतीजे की मौत हो गई। मरने वालों के नाम राहुल बबन भोले राव और स्वयं सचिन भाले राव है। वहीं दोस्तों गुजरात में भी अनुमानित समय से चार दिन पहले ही मानसून पहुंच गया। राज्य के हर जिले में आज बारिश हो सकती है। इसके अलावा मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड और ओडिशा में भी हल्की बारिश की संभावना है। उधर दोस्तों दूसरी ओर उत्तर भारत के कई राज्यों में तेज गर्मी भी पड़ रही है। मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड के लिए सीवियर हीट वेव का अलर्ट जारी किया है। वहीं उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी लू की चेतावनी जारी की गई है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। अयोध्या में बीजेपी क्यों हारी चुनाव, राहुल गांधी ने बता दी वजह है। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव दो के नतीजों ने बीजेपी को बड़ा झटका दिया, क्योंकि बीजेपी 400 सीटें जीतने का दावा कर रही थी, लेकिन जब नतीजे आए तो बीजेपी 240 सीटों पर ही जीत हासिल कर पाई। सबसे बड़ा झटका बीजेपी को अयोध्या में लगा। फैजाबाद लोकसभा सीट पर सपा के अवधेश प्रसाद ने बीजेपी के लल्लू सिंह को हरा दिया। अब कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने अयोध्या में बीजेपी की हार की वजह भी बताई है। केरल के वायनाड कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी ने बीते दस सालों में एक समुदाय को दूसरे समुदाय से लड़ाने का काम किया। चुनाव में मोदी जी ने संविधान को खत्म करने की बात की, लेकिन देश की जनता ने उनको जवाब दिया है। मोदी केवल अडानी और अंबानी के लिए काम करते हैं, वह देश के गरीबों के लिए काम नहीं करते हैं। वहीं दोस्तों गांधी ने कहा कि बीजेपी अयोध्या में हार गई, वे उत्तर प्रदेश में हार गई, वे हार गए क्योंकि वे भारत के विचारों पर हमला करते हैं। हमारे संविधान में भारत को राज्य का संघ कहा गया है। भारत राज्यों, भाषाओं, इतिहास, संस्कृति, धर्म और परंपराओं का एक संघ है। आप सभी ने फोटो देखी होगी कि नरेंद्र मोदी ने संविधान को अपने माथे से लगा रखा है। ये देश की जनता ने करवाया है। देश के प्रधानमंत्री को जनता ने संदेश दिया है कि आप संविधान के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर लगेगी। उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर। निफ्टी ने तेईस हज़ार चार सौ इकतालीस का ऑल टाइम हाई बनाया। इसके बाद तेईस हज़ार तीन सौ बाईस पर बंद हुआ। सेंसेक्स एक सौ उनचास अंक चढ़कर छिहत्तर हजार छह सौ छह पर बंद। जी हां दोस्तों, निफ्टी ने आज नया ऑल टाइम हाई बनाया। कारोबार के दौरान इसने तेईस हजार चार सौ इकतालीस के स्तर को छुआ। हालांकि इसके बाद निफ्टी थोड़ा नीचे आया और अट्ठावन अट्ठावन अंक की बढ़त के साथ तेईस हजार तीन सौ बाईस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं दोस्तों सेंसेक्स में भी आज एक सौ उनसठ अंकों की तेजी देखने को मिली। ये छिहत्तर हजार छह सौ छह के स्तर पर बंद हुआ। एनर्जी और मेटल शेयर्स में आज ज्यादा बढ़त देखने को मिली। सेंसेक्स के तीस शेयरों में से अठारह में तेजी और बारह में गिरावट देखने को मिली। दोस्तों बात करें निफ्टी फिफ्टी के टॉप गेनर और टॉप लूजर स्टॉक्स की, तो दोस्तों निफ्टी फिफ्टी के टॉप गेनर्स में आज कोल इंडिया, पावर ग्रिड और आइसर मोटर्स रहे, जबकि निफ्टी फिफ्टी के टॉप लूजर्स में महिंद्रा एंड महिंद्रा, ब्रिटानिया और एच यू एल रहे। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। सोना फिर बहत्तर हजार के पार निकला। यह बहत्तर हजार एक सौ साठ रुपए प्रति दस ग्राम बिक रहा। चांदी भी आठ सौ के आठ सौ रुपए बढ़कर इक्यानवे हजार तीन सौ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंची। जी हाँ दोस्तों, सोने चांदी की कीमतों में आज तेजी रही। 10 ग्राम 24 कैरेट सोना तीन सौ बीस रुपए बढ़कर बहत्तर हजार एक सौ साठ रुपए पर पहुंच गया। वहीं एक किलो चांदी आठ सौ रुपए महंगी होकर इक्यानवे हजार तीन सौ रुपए में बिक रही है। वहीं दोस्तों इस वर्ष सोने के दाम आठ हजार दो सौ नब्बे रुपए प्रति दस ग्राम तक बढ़ चुके हैं। साल की शुरुआत में यह तिरसठ हजार आठ सौ सत्तर रुपए पर था। वहीं चांदी बहत्तर हजार एक सौ साठ रुपए प्रति किलोग्राम पर थी, यानी कि चांदी इस साल उन्नीस हजार एक सौ चालीस रुपए बढ़ चुकी बढ़ चुकी है। यानी कि सोना आठ हजार दो सौ नब्बे और चांदी उन्नीस हजार एक सौ चालीस रुपए बढ़ चुकी है इस साल में, यानी कि केवल 2024 में।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी होंगे अगले सेना प्रमुख, 30 जून को पदभार संभालेंगे। इसी दिन मौजूदा सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे रिटायर हो रहे हैं। जी हां दोस्तों, केंद्र सरकार ने मंगलवार 11 जून की रात लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी को नया आर्मी चीफ अपॉइंट किया। वे मौजूदा सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे की जगह लेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी तीस जून को पदभार संभालेंगे। दोस्तों, इसी दिन मौजूदा सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे रिटायर हो रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल द्विवेदी तीसवें सेना प्रमुख के रूप में कार्यभार संभालेंगे। इससे पहले वे सेना के vice chief, northern army commander, DG infantry और सेना में कई अन्य कमांड के रूप में अपनी सेवाएं दे चुके हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। देश के नागरिकों के लिए जीवन यापन आसान बनाएगी सरकार, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा। जी हां दोस्तों, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बुधवार को कहा कि सरकार अपने नागरिकों के लिए जीवन यापन आसान बनाने के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है तथा वह इस दिशा में और कदम उठाएगी। मोदी सरकार 3.0 में एक बार फिर वित्त मंत्रालय का कार्यभार संभालने के बाद उन्होंने यह बात कही। सुबह नॉर्थ ब्लॉक पहुंचने पर वित्त सचिव टी वी सोमनाथन और वित्त एवं कंपनी मामलों के मंत्रालयों के अन्य सचिवों ने उनका स्वागत किया तथा मौजूदा नीतिगत मामलों की जानकारी दी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। इटली में खालिस्तानियों ने महात्मा गांधी की प्रतिमा तोड़ी, मूर्ति का उद्घाटन करने वाले थे प्रधानमंत्री मोदी, दौरे से एक दिन पहले सुरक्षा में चूक। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी के इटली दौरे से ठीक पहले खालिस्तान समर्थकों ने वहां पर महात्मा गांधी की मूर्ति को तोड़ दिया। उन्होंने मूर्ति के नीचे मृतक हरदीप सिंह निज्जर का नाम भी लिख दिया। अधिकारियों ने कहा कि मामले की जानकारी मिलने के बाद उन्होंने मूर्ति पर लिखे नाम को हटा दिया और सफाई कर दी। इस घटना को लेकर विदेश मंत्रालय की भी टिप्पणी आई है। विदेश सचिव विनय मोहन क्वेत्रा ने कहा कि इस मामले के लिए इटली सरकार के अधिकारियों से शिकायत की गई है, उचित कार्रवाई की जा रही है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। अन्याय के खिलाफ फुटबॉल महासंघ ने उठाई आवाज, एएफसी और फीफा से शिकायत की, विवादित गोल पर मचा बवाल। जी हां दोस्तों, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष कल्याण चौबे ने कहा है कि महासंघ ने कतर को दिए गए विवादास्पद गोल की जांच की मांग की है। उन्होंने संबंधित अधिकारियों से इस अन्याय का समाधान निकालने का आग्रह किया। एआईएफएफ प्रमुख ने कहा कि भारत ने गोल की स्वीकृत जांच की मांग की है। मंगलवार को जस्मीन बिन हमाद स्टेडियम में खेले गए विश्व कप क्वालिफाइंग मैच में भारत की एक दो की हार के दौरान दक्षिण कोरियाई के रेफ, रेफरी किम वू सुंग ने गोल को स्वीकृति दी थी, जबकि इससे पहले ही गेंद खेल के मैदान से बाहर जा चुकी थी। कल्याण चौबे ने कहा कि जीत और हार खेल का हिस्सा है, हमने इसे विनम्रता से स्वीकार करना सीख लिया है। हालांकि कल रात भारत के खिलाफ किए गए दो गोल में से एक ने कुछ सवाल छोड़े हैं जिनका जवाब नहीं मिला है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। ईसाई नाराज न हो इसलिए बीजेपी ने आरएसएस को रोका, केरल की तिरुवनंतपुरम सीट गंवाई, जहां आरएसएस एक्टिव था वहां जीते। जी हां दोस्तों, जो अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए मर्यादा की सीमाओं का पालन करता है, अपने काम पर गर्व करता है, अहंकार से रहित होता है, ऐसा व्यक्ति ही वास्तव में सेवक कहलाने का हकदार होता है। काम करें लेकिन मैंने किया ये अहंकार न पालें। दस जून को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी कि आरएसएस के सर संचालक मोहन भागवत नागपुर में थे। उन्होंने यह बातें अपने कार्यकर्ताओं से कही। वे पॉलिटिकल पार्टियों के रवैये पर बोल रहे थे। अहंकार वाली बात किसके लिए कही है या उनका इशारा किसकी ओर था, यह साफ नहीं है। हालांकि एक बात साफ है कि आरएसएस और बीजेपी के बीच रिश्तों में खींचतान चल रही है।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। मस्क पर महिला कर्मचारियों से सेक्सुअल रिलेशन बनाने का आरोप दावा, बच्चे पैदा करने को कहा, मना करने पर स्पेस एक्स ने नहीं दी सैलरी। जी हाँ दोस्तों, एलन मस्क पर स्पेस एक्स में काम करने वाली महिला कर्मचारियों से सेक्सुअल रिलेशन बनाने का आरोप लगाया है। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में यह खुलासा किया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि स्पेस एक्स और टेस्ला के मालिक एलन मस्क ने महिला एम्प्लॉइज पर अपने बच्चे पैदा करने का दबाव भी डाला। इस मामले में तीन महिलाएं सामने आई है, जिनमें से दो ने दावा किया है कि एलन मस्क और उनके बीच यौन संबंध थे। एक महिला ने बताया कि मस्क ने उनसे कई बार अपने बच्चे पैदा करने को लेकर बात की। इन महिलाओं में से एक स्पेस एक्स में इंटर्न थी। महिलाओं ने बताया कि जब उन्होंने मस्क से बच्चे बच्चे करने को मना किया तो उन्हें सैलरी देने से मना कर दिया गया। इतना ही नहीं, जानबूझकर उनकी परफॉर्मेंस भी खराब की गई। उधर एलन मस्क के वकीलों ने वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट को खारिज किया। उनका कहना है कि यह रिपोर्ट फर्जी और इसमें झूठे आरोप लगाए गए हैं। इसके अलावा स्पेस एक्स की प्रेसिडेंट गिवेने शॉटवेल ने भी आरोपों को गलत बताया। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। दिल्ली में इस दिन खत्म होगा मानसून का इंतजार, मौसम विभाग ने बता दी है तारीख। जी हां दोस्तों, दिल्ली में लू का प्रकोप जारी है। इसी बीच मानसून को लेकर अपडेट सामने आया है। मौसम विभाग की माने तो दिल्ली में इस महीने के अंत तक मानसून की एंट्री हो सकती है। 27 जून के करीब दिल्ली वालों को गर्मी से राहत मिल सकती है। बुधवार को दिल्ली का अधिकतम तापमान चौवालीस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। नफजगढ़ वेदर स्टेशन पर सबसे ज्यादा सैंतालीस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। दिल्ली का अधिकतम तापमान औसत से पांच डिग्री सेल्सियस ज्यादा रहा। यानी कि दोस्तों, अब सिर्फ दिल्ली को बारिश ही बचा सकती है भीषण गर्मी और जल संकट से, जो कि मानसून के लिए एक अच्छी खबर दिल्ली वासियों को मिल गई है कि 27 जून तक मानसून दिल्ली में प्रवेश कर जाएगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। एंकर प्रदीप पांड्या बाजार से पांच साल के लिए हुए बैन, एनालिस्ट अल्पेश पर भी कार्रवाई, ट्रेडिंग फ्रॉड के लिए एक एक करोड़ का जुर्माना लगा। जी हां दोस्तों, security and exchange board of India यानी कि सेबी ने सीएनबीसी आवाज के पूर्व एंकर प्रदीप पांड्या और टेक्निकल एनालिस्ट अल्पेश वासवानी जी फुरिया पर एक एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। इसके अलावा उन्हें सिक्योरिटी मार्केट से पांच साल के लिए बैन भी कर दिया गया है। सेबी ने छह छह अन्य पर भी दस दस लाख रुपए का जुर्माना लगाया और उन्हें भी पांच साल के लिए सिक्योरिटी मार्केट से बैन कर दिया। इन छह लोगों में अल्पेश फुरिया, अल्फा फुरिया, मनीष फुरिया, मनीष फुरिया, महान इन्वेस्टमेंट और तोशी ट्रेड शामिल है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। विराट कोहली को मोटा मुनाफा, शानदार नतीजे के बाद इस कंपनी का शेयर 10 प्रतिशत उछला। जी हां दोस्तों, शेयर बाजार बुधवार को तेजी के साथ क्लोज हुआ। इसी बीच जहां बीएसई का सेंसेक्स 150 पॉइंट उछलकर छिहत्तर हजार छह सौ छह के स्तर बंद हुआ, तो वहीं एनएसई के निफ्टी 50 ने भी अट्ठावन अंक की तेजी के साथ तेईस हजार तीन सौ तेईस के लेवल पर क्लोजिंग दी। वहीं दोस्तों बात करें इससे किसको फायदा मिला, तो इससे विराट कोहली और उनकी पत्नी अनुष्का शर्मा के निवेश वाले इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी गो डिजिट इंश्योरेंस के शेयर को जबरदस्त फायदा मिला है। दोस्तों, शेयर बाजार में कारोबार की शुरुआत में यह तीन सौ छियासठ रुपए के लेवल पर ओपन हुआ था और कुछ ही देर में देर के कारोबार में यह दस फीसदी की जोरदार उछाल के साथ तीन सौ के लेवल पर पहुंच गया। ये इसका बावन वीक का हाई लेवल है। गो डिजिटल शेयर में इस तूफानी तेजी का असर कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन पर दिखाई दिया और ये बढ़कर इकतीस हजार तीन सौ अस्सी करोड़ रुपए हो गया है। हालांकि दोस्तों बाजार बंद होने तक यह तेजी थोड़ी धीमी पड़ी और क्लोजिंग के वक्त यह शेयर तीन सौ चालीस पॉइंट साठ रुपए पर क्लोज हुआ। अब दोस्तों मजे की बात यह है कि विराट कोहली ने साल 2020 में इस शेयर को उन्होंने पिचहत्तर रुपए के भाव से दो लाख छियासठ हजार छह सौ सड़सठ यूनिट्स खरीदे थे, यानी कि विराट कोहली के पास पिचहत्तर रुपए भाव के यह इस कंपनी के शेयर दो लाख छियासठ हजार से भी ज्यादा है, यानी कि एक स्टॉक पे ही उनको डेढ़ सौ रुपए से ज्यादा का प्रॉफिट हुआ है। वैसे दोस्तों कमेंट करके बताइए क्या आप भी स्टॉक मार्केट में निवेश को सुरक्षित मानते हैं या नहीं। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत के किस राज्य में गेहूं का उत्पादन सर्वाधिक मात्रा में होता है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर सबसे ज्यादा मात्रा में गेहूं का उत्पादन होता है तो जल्दी से उस राज्य का नाम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन जाते हैं लकी विजेता के रूप में तो आपको मिल सकता है एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।